Alexander Lukashenko, जिन्होंने पिछले 26 वर्षों से बेलारूस पर शासन किया है, को अक्सर यूरोप के अंतिम तानाशाह के रूप में चित्रित किया जाता है। लेकिन नवीनतम चुनाव परिणामों के मद्देनजर उन्हें अपने इस्तीफे के लिए व्यापक विरोध और मांगों का सामना करना पड़ रहा है। लुकाशेंको को अब तक पाँच बार चुना गया है, जिसमें 9 अगस्त का चुनाव भी शामिल है। वह 1994 में देश के पहले निर्वाचित राष्ट्रपति बने। उस समय केवल अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षकों ने चुनाव को स्वतंत्र और निष्पक्ष माना। चुनाव आयोग के अनुसार उन्होंने पिछले चुनाव में 80 प्रतिशत वोट हासिल किए। हज़ारों लोग अब अभूतपूर्व प्रदर्शनों में भाग ले रहे हैं। Alexander Lukashenko कौन है और वह इतने लंबे समय तक सत्ता में कैसे रहे? 1990 में संसद के लिए चुने जाने के बाद लुकाशेंको की सत्ता में वापसी शुरू हुई, जहां उन्होंने भ्रष्टाचार विरोधी समिति के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। वह एक मामूली पृष्ठभूमि से है और पूर्वी बेलारूस के एक गाँव में एक अकेली महिला द्वारा पाला गया था। 1975 में वह लुकाशेंको में एक शिक्षक बन गए और सोवियत कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल हो गए, जहां उन्होंने सेना में राजनीतिक प्रशिक्षक के रूप में दो साल तक सेवा की। वॉशिंगटन में द अटलांटिक काउंसिल के एक विशेषज्ञ एंड्रे साइलन का कहना है कि उन्हें भ्रष्टाचार विरोधी अभियान के कारण लोकलुभावन उम्मीदवार के रूप में देखा गया था, हालाँकि वह 1994 के चुनाव में नहीं चले थे। लेकिन सत्ता में आने के बाद लुकाशेंको ने अपने विपक्षी कम्युनिस्टों की कई नीतियों को अपनाया। लुकाशेंको के शासन को सोवियत तानाशाही के अवशेष के रूप में भी चित्रित किया गया है। उन्होंने मीडिया को नियंत्रित किया, विपक्ष को गाली दी, उन्हें कैद किया और स्वतंत्र आवाजों को दरकिनार कर दिया। 2003 में उन्होंने कहा, अधिनायकवादी तरीके से शासन करना मेरी विशेषता है और मैंने हमेशा यह स्वीकार किया है। आपको देश को नियंत्रित करना है और मुख्य बात लोगों के जीवन को बर्बाद करना नहीं है।
है।
बेलारूस यूरोप का एकमात्र देश है जिसे मौत की सजा दी गई है और वह पूर्व सोवियत संघ का सदस्य है। वहाँ निष्पादन की प्रक्रिया गुप्त है। सिर में गोली लगने से मौत की सजा पाने वाले लोगों की संख्या स्पष्ट नहीं है, लेकिन अनुमान है कि 1999 से 300 लोग मारे गए हैं। उन्होंने बदलाव के लिए पश्चिम के दबाव को नजरअंदाज किया है। व्लादिमीर पुतिन की तरह लुकाशेंको सोवियत संघ की तरह शासन करना चाहता है। दोनों आइस हॉकी खेलते हैं, लेकिन लुकाशेंको के यूरोपीय संघ और रूस के साथ संतुलित संबंध हैं। उन्होंने कहा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम किन भाइयों को चुनते हैं, इसलिए हमें यह पूछने की जरूरत नहीं है कि हम रूस के साथ हैं या यूरोपीय संघ के साथ हैं।
दिसंबर 2018 में मास्को की यात्रा के दौरान उन्होंने पुतिन को चार बैग आलू और सुअर के मांस से बनी एक डिश भेंट की। लुकाशेंको के प्रेस सचिव के अनुसार, पुतिन को बेलारूस से वसीयत दी गई थी। जॉर्जिया और पड़ोसी यूक्रेन की तरह, लुकाशेंको ने बेलारूस में क्रांति की संभावना से इनकार किया है। पिछले चुनाव प्रचार के दौरान, उन्होंने कहा कि बेलारूसी समाज महिलाओं के लिए वोट देने के लिए तैयार नहीं था क्योंकि संविधान ने राष्ट्रपति को मज़बूत शक्तियाँ दी। अब उनकी मुख्य राजनीतिक प्रतिद्वंद्वी महिलाएँ हैं। कुछ विश्लेषकों के अनुसार, लुकाशेंको को पद छोड़ने के लिए अभूतपूर्व दबाव का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन कुछ का कहना है कि उन्होंने इसका सामना किया और पिछले चुनाव से पहले दबाव से बच अंत में, दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा?
गए।
कृपया लाइक, शेयर और comment करें। अगर आप पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो कृपया सब्सक्राइब करना ना भूलें।